प्रधान मंत्री इम्रान खान के खिलाप आज पाकिस्तानी संसद में अविश्वास प्रस्ताव पर मद्दान होना है। इम्रान खान के पार्टी तहरीके इंसाफ पार्टी से जुड़े डिप्री स्पीकर सूरी ने तीन अप्रेल को खान के खिलाप अविश्वास प्रस्ताव को खारिज कर दिया था। गुर्वार को जारी पाकिस्तानी सुप्रीम कोर्ट के आदेश के नौवे पहरा में लिखा है कि स्पीकर का करतव्य है कि वे वर्तवान सत्र में नेशनल असेमली की बैठक बुलाएं। ऐसा उन्हें चतकाल करना होगा और किसी वे मामले में शिनवार सुभा सारे दस बजे के बाद नहीं होगा। इसे बहले शुकरवार रात को प्रधान मंतरी खान ने देश के नाम दिया अपने संबोधन में सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अफसोच रताया था। पाकिस्तान में विदेशी ताकतों के इशारे पर विपक्ष नात रहा है। पास दूसरा विकल्ब अविश्वास पस्ताव का सामना करना है ऐसे मोने जीत के लिए विपक्षी एक्ता को तोड़ने की जरूरत होगी जो काफी मुश्किल है।